हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अनसुलझे रहस्य में। आज हम आपको जलपरियों के रहस्य के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जलपरी ऐसा जलीय जीव है जिसके शरीर का ऊपरी हिस्सा औरत का और निचला भाग मछली जैसा होता है। आइए पहले रूबरू होते हैं इसके बारे में प्रचलित कुछ दंत कथाओं से जो इसके वजूद की पुष्टि करता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार जलपरियां सुरीली धुन में गाना गाकर इंसानों को अपनी ओर आकृष्ट करती हैं, जिससे उनका ध्यान भटक जाता है। उनकी मधुर ध्वनि को सुनकर मनुष्य समुद्री जहाज से पानी में कूद जाते थे। कई बार पूरा का पूरा जहाज ही समुद्र में के तह में समा जाता था। यदि हिंदू पौराणिक कथाओं पर नज़र डालें तो इनका जिक्र हमें महाभारत और भारतीय रामायण के थाई व कंबोडियाई संस्करणों में भी देखने को मिलता है। थाई व कंबोडियाई संस्करणों में रावण की बेटी शूर्पणखा का उल्लेख किया गया है, जो कि सोने की जलपरी थी। महाभारत के अनुसार अर्जुन की पत्नी उलूपी का भी जिक्र कई जगहों पर मिलता है। यह एक नाग कन्या थी जो पानी में रहती थी। इसके अलावा भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार का उल्लेख भी देखने को मिलता है, जिसके शरीर पर शरीर के ऊपरी भाग मानव का और निचला भाग मछली जैसा था। असीरिया में एक हजार ईस्वी पूर्व मिली जलपरियों के कहानी के बारे में कहा जाता है कि ये जलपरियों की कहानी सबसे पुरानी है। असीरियन की देवी आटागेटिस, जो सुमेरिया की माँ थी, पर एक चरवाहे से प्यार करती थी, पर न चाहते हुए भी उसने प्रेमी को मौत के घाट उतारना पड़ा। इस बात से वह इतनी शर्मिंदा हो गई कि उसने तालाब में छलांग लगा दी और एक मछली का रूप ले लिया, लेकिन जल भी उसकी खूबसूरती को छुपा न पाया और इस कारण उसका आधा शरीर पहले जैसा ही रह गया, जबकि शरीर के निचले भाग का हिस्सा मछली की तरह हो गया। ग्रीक कहानियों में आर्टेगिस को डेरकेटो भी कहा जाता है। एक मशहूर ग्रीक कथा के अनुसार अलेक्जेंडर द ग्रेट की बहन थेसालाइनिक मरने के बाद एक जलपरी बन गई थी। जलपरी के रूप में दूसरा जन्म पाने के बाद काफ़ी समय तक जीवित रही और जब भी कभी उसके इलाके से होकर कोई जहाज गुजरता था तो वह हर नाविक से एक ही सवाल पूछती थी, क्या महान सिकंदर जीवित है? जिसका सही जवाब था, वह जीवित और विश्व पर राज करता है। यह सुनने के बाद वह बेहद खुश हो जाती थी और जहाज को जाने देती थी, लेकिन यदि कोई उसके अनुसार जवाब नहीं देता था तो उस जहाज को सवार सहित ही समुद्र में डुबो देती थी। अरेबियन नाइट्स की श्रृंखला में एक कहानी Abdullah the fisherman and the Abdullah the mermaid की है। इसका मुख्य किरदार अब्दुल्ला को पानी में सांस लेने की काबिलियत मिल जाती है और वह तैरकर पानी की भीतरी दुनिया में पहुंच जाता है, जहां धन की कोई कीमत नहीं होती है। अन्य अरेबियन नाइट्स की कहानियों में भी ऐसी कई सभ्यताओं का जिक्र है जो तकनीकी रूप से काफ़ी उन्नत थी, परंतु अपने मतभेदों के चलते ध्वस्त हो गई। अगर हम आए दिन समाचार पत्रों, सोशल मीडिया के खबरों पर नज़र डालें तो जलपरियों को देखे जाने के दावे समय समय पर किए जाते हैं। ऐसा दावा करने वालों में जावा, पाकिस्तान, ब्रिटिश कोलंबिया और दो कनेडियाई घटनाओं तक को शुमार किया जा सकता है। हाल फिलहाल में भारत के पोरबंदर के पास माधोपुरा गांव के पास समुद्र तट पर एक जलपरी मृत अवस्था मिलने की खबरें सोशल मीडिया में काफ़ी छाई हुई थी। घटनाएं काफ़ी हुई हैं, लेकिन इन सभी में किसी की सच्चाई है या तो कहना मुश्किल है। अगर हम वैज्ञानिक और विशेषज्ञों की दृष्टि से देखें तो मरमेड या जलपरी जैसी किसी भी जीव का कोई वजूद नहीं है। यह सिर्फ मनुष्य द्वारा की गई एक कोरी कल्पना है। मनुष्य फितरत होती है कि जब तक वो अपनी नंगी आंखों से कोई चीज़ न देख लें तब तक उसे होने या ना होने को लेकर एक असमंजस में रहता है। और यदि जलपरी का वाकई कोई वजूद है तो वह एक ना एक दिन हमारे सामने जरूर आएंगी। तो दोस्तों, हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा? ऐसे ही रोमांचक और रहस्यमयी वीडियो आपके सामने लाते रहेंगे। जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें। धन्यवाद।